सफलता का अर्थ क्या है? सफल जीवन। हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार नमस्कार भारत। आज मैं अपने इस वीडियो में जोसेफ मर्फी की book the power of subconscious mind से सफलता क्या है और वो कैसे प्राप्त की जा सकती है उसके विषय में बताने वाली हूँ। फ्रेंड्स, सफलता का मतलब शांति, आनंद व प्रसन्नता से भरपूर जीवन को ही सफल जीवन कहा जाता है। पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड में जोसेफ मर्फी बताते हैं कि यदि जीवन में हमें सफलता प्राप्त करनी है तो उसके तीन चरण होते हैं। सबसे प्रथम चरण में यदि आपको जीवन में सफलता पानी है तो आप ये देखें या पता करें कि आप किस काम में सबसे ज़्यादा आनंद लेते हैं, आप किस काम को करना पसंद करते हैं, क्योंकि जिस काम को आप प्रेम करेंगे उसमें आप सबसे ज़्यादा सफल हो सकते हैं। इसके साथ ही सफलता सीढ़ी दर सीढ़ी चढ़ना भी है, क्योंकि मान लीजिए कोई एक मनोवैज्ञानिक है तो वह सफल तभी हो सकता है जबकि वह उससे संबंधित डिग्री लेने के साथ ही बहुत सारे सेमिनार्स में जाए, बहुत सारे वैज्ञानिक लेखों को पढ़े। कहने का मतलब है कि वह लगातार अपने को अपडेट करता रहे। सफलता केवल डिग्री या डिप्लोमा ले लेना ही नहीं है, नई टेक्नोलॉजी से खुद को अपडेट करना है, तभी आप अच्छे तरीके से सफल हो सकते हैं। इसी तरीके मान लीजिए एक डॉक्टर है, वो पहली बार ऑपरेशन करने जा रहा है, तो वह अपने अवचेतन का प्रयोग किस प्रकार सफलता के लिए कर सकता है? तो वो ये कह सकता है अपने अवचेतन से कि हे मेरे अवचेतन, तुम्हारा अनंत ज्ञान मुझे वह स्थिति दिखाता है जिससे मैं ऑपरेशन सफलतापूर्वक कर पाऊं। और इस प्रकार का जब विश्वास वह अपनी प्रार्थना में व्यक्त करता है तो वह स्पष्ट रूप से शांति से वह आनंद प्राप्त करता है या वह रास्ता पाता है जिससे वह ऑपरेशन कर पाता है। सफलता का दूसरा चरण विशेषज्ञता प्राप्त करना। विशेषज्ञता मतलब किसी काम में विशेष ज्ञान प्राप्त करना, जैसे कि कोई व्यक्ति केमिकल या रसायन का व्यवसाय करता है तो उसको उसके किसी एक विभाग में बेहद विशेषज्ञता प्राप्त करनी चाहिए, उस पर ही अपनी ऊर्जा लगानी चाहिए जिससे वह उसके विषय में अच्छा ज्ञान प्राप्त कर पाए। सफलता तो यह भी कहती है कि आप कोशिश करें कि आप अपने आसपास वालों से अधिक ज्ञान रखें, तब आप ज़्यादा सफल हो सकते हैं। तीसरी बात, सफलता के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण चरण है, आपको यह यकीन होना चाहिए कि आप जो भी करने जा रहे हैं वह केवल आपको ही सफलता नहीं देगा, बल्कि आप दूसरों का भी कल्याण करेंगे, क्योंकि मानव कल्याण सबसे बड़ा उद्देश्य जीवन का होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये हो गए तीन चरण। पहला, सफलता के लिए आपको क्या पसंद है ये पता करना। दूसरा, उस विषय में विशेषज्ञता हासिल करना। तीसरा, सफलता स्वयं के लिए ही नहीं बल्कि मानवीय कल्याण के लिए भी होनी चाहिए। इसके साथ ही सफलता जो मिलती है हमको, कौन सी ऐसी सफलता है जो सच्ची सफलता है, या सच्ची सफलता का पैमाना क्या होता है? तो सच्ची सफलता वह है जब आपके पास मानसिक शांति हो। क्योंकि मान लीजिए आपने बहुत संपत्ति बना ली, बहुत सारा धन एकत्र कर लिया, परंतु शांति नहीं है तो सफलता बेकार है। जैसे मानिए कि एक पॉकेट मार है, वो बहुत सारा धन इकट्ठा कर लेता है लूटपाट के द्वारा, लेकिन वह शांति जीवन नहीं व्यतीत कर सकता या शांत जीवन व्यतीत नहीं कर सकता, क्योंकि हर समय पकड़े जाने का डर है। ऐसे में वह पुलिस के हवाले अपने को करता है, आत्मसमर्पण कर देता है और सजा काटने के बाद फिर वह वह काम करता है जिसमें उसे आनंद आता है और वह अत्यंत सफलता प्राप्त करता है। तो सफल व्यक्ति वही होता है जो महान मनोवैज्ञानिक एवं आध्यात्मिक समझ वाला व्यक्ति होता है। आज बहुत सारे सफल लोग अपने अवचेतन का प्रयोग अपनी सफलता के लिए करते हैं, वो चाहे फिल्म उद्योग, फिल्म नगरी से हो, उद्योग जगत से हो, या बहुत सारे लोगों को उठाकर देख लीजिए, लोग अपने सबकॉन्शियस माइंड या अवचेतन मन का प्रयोग सफलता के लिए करते हैं। तो कोई भी व्यक्ति सफलता के लिए अपने अवचेतन का प्रयोग बड़ी आसानी से कर सकता है, बस उसका पूर्ण विश्वास उस पर होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में फिर कुछ सफलता के स्टेप्स लेके आऊँगी, जो कुछ कहानियाँ लेके आऊँगी जिससे आपको पता चलेगा कि आप भी जीवन में सफल हो सकते हैं। तो नमस्कार भारत, नमस्कार।